जय गोमाता, जय गोपाल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गुजरात में भी राजोला में हूँ और यहाँ पर मैं बहुत सारे बड़े बड़े ब्रीडर से आपको मिला चुका हूँ और बहुत बड़े बड़े नाम जो आपने सुने होंगे। तो मेरी इच्छा थी कि साधारण किसानों से भी आपको मिलो। पहले भी बहुत सारे वीडियो आपको ऐसे दिखाए हैं जहाँ एक साधारण किसान का गो प्रेम क्या है, कि हमारा उद्देश्य आप तक गो भक्ति पहुँच पाए और गाय का प्रेम क्या है, गाय की वास्तविकता क्या है, वो आप पहुँच पाए। तो आज हम राजोला में है, राजोला ऊना के पास में है, गिर सोमनाथ डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और हमारे साथ में धीरू भाई है। धीरू भाई का जो गो प्रेम है ना, उसके बारे में आप जानोगे तो आप आश्चर्य करोगे कि आदमी कितनी कठिनाई सहन करने के बाद भी गाय की भक्ति रखता है, गाय का प्रेम रखता है। धीरू भाई जय गौ माता।
જય ગો માતા જય ગો માતા.
केम छो? मजामा?
બસ મજા મજા કેમ છે?
मजामा। थोड़ा धीरू भाई हिंदी, क्योंकि गुजरात में देहात एरिया में थोड़ा हिंदी का कम कल्चर है, तो आप कोशिश करेंगे जितना हिंदी आप बोल सको बोल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, बाकी ट्रांसलेट करने की कोशिश करते हैं।
બસ મજા છે. हाँ। अच्छा।
ठीक है, कैसे आप मतलब मजा आ, आपका जो गायों का प्रेम और जो मैंने सुना था आपकी गो भक्ति, मैंने सुना है कि आप जब किसी कोई गाय पे काम कर रहा है, गाय की सेवा कर रहा है और पता चल जाता है आपको, तो आप उसके यहाँ पे मतलब से खेती कर रहा है या पेड़ लगाने भी खुद चले जाते हो, એવું છે?
बहुत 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 बहुत। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा। અચ્છા હા હા. હા એવું છે ને?
हाँ मतलब हाँ हाँ बिल्कुल।
હા. બોલું ને? હા. હું મનસુખભાઈ સુવાગિયા જળક્રાંતિ ટ્રસ્ટ અને ગીર ગાય અભિયાનના પ્રણેતા, એમની હારે બાર વર્ષથી જોડાણો છું.
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
પછી મનસુખભાઈની પ્રેરણાથી મને ગૌપાલનની પ્રેરણા મળી અને એમની આડે જોડાણો.
हाँ हाँ। हाँ।
બહુ બધે જવાનું થયું. પછી ધીમે ધીમે કરતા એક ગાય બે ગાય એમ કરતા કરતા પંદર ગાય મેં લીધી.
को दो हज़ार ग्यारह बारह, उससे पहले गाय नहीं रखते थे?
અગિયાર બારમાં. હા. નહીં નહીં નહીં.
हाँ हाँ।
પછી પંદર ગાયું છે અત્યારે.
आपका जो गुजराती बोला तो मैं बता दूं आपको, मनसुख भाई सुहागिया जो गिर गया आपने आंगने, उस मिशन को शुरू भी किया और गिर गाय का जितना आज क्रेज आप देखते हैं उसमें एक बहुत बड़ा एक योगदान मनसुख भाई का है और बहुत अच्छे और सज्जन व्यक्ति है।
હા.
जी। हाँ।
પછી એમની હારે જોડાણો અને ગાય આધારિત ખેતી શરૂ કરી અને બધી ગાયો પાળી અને દૂધનું શરૂ કર્યું.
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
અત્યારે સારી રીતે દૂધ આપીએ છીએ અને ગૌપાલન કરું છું અને સંપૂર્ણ ખેતી ગાય આધારિત કરું છું.
हाँ। पूरी खेती गाय आधारित कर रहे हैं और दूध जो होता है गौ माता का उसको मार्केट में देते हैं, सत्तर रुपये लीटर यहाँ जाता है और गाय के साथ आनंद लेते हैं, यही आनंद है।
હમ. સિત્તેર રૂપિયા લીટર. હા હા. આનંદ લેતે હા. હા એ આનંદ.
तो प्राकृतिक खेती का एक अलग ही क्रेज है।
હા.
तो इसके अलावा जैसे गाय का प्रेम तो है ही है आपका, और आपने क्या महसूस किया, क्यों गाय का ये भाव जागा आपके मन में?
હમ. સાહેબ હું જાતે આયર છું.
हाँ हाँ।
અમે આ અમારા
आइए आपका ये थोड़ा सा, आपने बड़े बड़े शहर देखे होंगे पर भावनाएं देखना दोस्तों, आपका जो भाव है ना, ये ज़मीन है लगभग डेढ़ लाख रुपए बिका, डेढ़ लाख रुपए टोटल किराया ये साल का देते हैं यहाँ पे, खेती हो जाती है, चारा हो जाता है, तो आप बहुत कुछ देखा होगा, पर जो सच्चा भाव है ना, वो एक अहिर क्या होता है और गो भक्ति क्या होती है वो देखने को मिलेगी आपको।
હા. હા હા. હમ. હમ.
जी।
અચ્છા. હું જાતે આયર છું.
हाँ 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 हाँ।
પછી અમારા બાપ દાદા પણ ગાયું રાખતા, સમજાણ?
हाँ हाँ हाँ।
પછી મને એમ થયું કે આપણે આ આ કલ્ચર ભૂલવું ન જોઈએ.
हाँ। हम्म हम्म।
પછી મેં પણ શરૂ કર્યું કે મારા છોકરા છોકરીઓ દૂધ દહીં ઘી ખાતા થાય અને આવો મોકો ક્યારે મળે?
हम्म। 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 हम्म हम्म।
અને મને અને મારા ઘરવાળાને ખુદ બહુ શોખ છે કે આપણે જીવીએ ત્યાં લગન ગાયોની સેવા કરીએ.
हम्म। आपको आपकी घरवाली को बहुत शौक है गायों के प्रेम का।
હા હા હા.
कोशिश आप जितना हिंदी बोल सको बोल लो, जितना आप बोल सके कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सब हिंदी बोलने वाले, हिंदी सुनने वाले हैं ना, कोई दिक्कत नहीं, मैं ट्रांसलेट तो कर रहा हूँ, जितना हो सके कोशिश हिंदी ज़्यादा कोशिश करना आप, तो उससे थोड़ा सा क्या आपके भाव समझ पाएंगे सभी लोग।
એમાં હું છે અચ્છા હા અચ્છા हाँ।
आपकी पत्नी को भी बहुत प्रेम है गायों का।
हाँ मेरे पत्नी को भी गाय का बहुत प्रेम है, इसीलिए मैंने सोचा कि वो गाय रखूं और
जी जी। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म, हाँ। जी जी।
कोई गा, गाय का दूध दही घी हमारे सब परिवार लोग खाएंगे तो बहुत खुद खुश हो गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आयुर्वेदिक के हिसाब से उसका दूध दही घी बहुत बढ़िया है, इसीलिए मैंने सोचा कि अब गाय रखूं और लोगों को खुश करूं, अरे और गाय का दूध दही घी सभी को खिलाऊं।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। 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 हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो आयुर्वेदिक की दृष्टि से लोगों को रोग बहुत कम होगा, इसीलिए मैंने सोचा वो करा करके दिखाया।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ, करके देखिए। आपको थोड़ा हिंदी बोलने में समस्या हो रही है, आप कोई नहीं गुजराती बोलो, थोड़ा सा इस वीडियो को पूरा जरूर देखना।
हाँ हम्म।
आपके भाव जो है ना, इस पूरे क्षेत्र में सच्चा गोपालक अगर कह पाऊँ ना, तो मैं मिला हूँ जिनसे, उनमें आपका भाव देख के लगता है।
हाँ।
क्योंकि दोस्तों हम बहुत सारी चीज़ें बड़े बड़े शहर देख लेते हैं, सारी ब्रीड की गाय देख लेते हैं, पर सबसे मुख्य होता है गाय का प्रेम, सबसे मेन है।
પ્રેમ. હા
मैं भी इतना गुजराती में नहीं हूँ, पर फिर भी आप बोलोगे मैं समझाऊंगा।
હા હા
आज हम दोनों का एक कंपटीशन चलाते हैं, कौन बढ़िया गुजराती में, तो हालांकि आप तो अच्छा ही बोलेंगे, फिर मैं ट्रांसलेट कैसा कर, कर पाता हूँ वो देखते हैं।
હા હા હા.
हाँ, फिर उसके बाद में फिर आपने शुरू किया, फिर पहली बार पंद्रह बीस पंद्रह गाय की,
પહેલી વાર એક પહેલી વાર એક ગાય હતી, પછી મનસુખભાઈ સુવાગિયાની પ્રેરણા મળી અને એમના માર્ગદર્શનથી મેં પંદર ગાયો કરી.
एक गाय। हम्म। हम्म हम्म।
મને બહુ જ મજા આવી અને હજી ખૂબ મજા આવે છે કે આમાં ને આમાં મારું જીવન વિતાવી દઉં તો પણ કાંઈ ઓલું નથી, કારણ કે ગાય માતાનો પ્રેમ છે એટલો.
हम्म। हाँ हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
મને વ્યવસાય તરીકે પણ મારે ખૂબ સારું મહેનતાણું મને એમાં મળે છે.
हम्म।
ભાઈ સિત્તેર રૂપિયા લીટર દૂધ આપું છું, લોકો ખાઈને બહુ ખુશ થાય છે અને મને પણ બહુ મજા આવે છે કે મારી પાસે ગાયું છે.
हम्म। हम्म। हाँ, धीरू भाई का वो शब्द है ना, बहुत मजा आवे छे, तो बहुत मजा आता है गाय के सेवा में।
<laughs> હા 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 ખાને કો મિલતા.
सत्तर रुपये लीटर दूध चला जाता है, आनंद भी आता है, इनकम भी होती है और लोगों को शुद्ध खाने को भी मिलता है।
હા, અને ખેતીમાં બાજરો, જુવાર, ઘઉં જે કરું છું એ સંપૂર્ણ ઓર્ગોનિક જ કરું છું.
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
બધા ફળ ફળાદી વાવ્યા, એક એક જાતના ફળ ફળાદી વાવ્યા, હરીગવા, બધું સંપૂર્ણ ઓર્ગોનિક જ છે.
हम्म। हम्म। सारे फल फ्रूट यहाँ कर रहे हैं ऑर्गेनिक है, चारा ऑर्गेनिक है, सारी सब्जियां ऑर्गेनिक है, सारी चीजें यहाँ ऑर्गेनिक है पूरी तरह।
હા હા ઓર્ગેનિક. હા, સારા, હા સારી ચીજ.
हाँ हाँ।
અને જીવામૃત હું પોતે બનાવું છું.
अच्छा, जीवामृत भी बनाते हैं पूरा।
હા, જીવામૃત પોતે બનાવું છું અને બધા ઝાડને આ રીતે જીવામૃત પાઉં છું.
हाँ हाँ। हम्म। तो फिर अ, मतलब अ, गाय के साथ जुड़ाव से जो आप इनकम तो देखो अ, मानते हैं होती तो ही है पर जो जुड़ाव से जो मन में शांति हो परिवार में शांति हो उसके बारे में आप थोड़ा सा बताओ।
હા.
પરિવારમાં કઈ કઈ થઈ ગયા હતા રહેવાથી?
ને મારા છોકરા હાવ નાના હતા, છોકરા છોકરીઓ.
હા હા.
ત્યારે પરિસ્થિતિ જ એવી હતી, પણ ગાય પાલન શરૂ કર્યું ત્યાર પછી છોકરા છોકરીઓ, અમારો આખો પરિવાર બહુ મસ્ત જીવનને રોજ આનંદથી જીવે છે કે આપણે ઘરે ગાય છે, આપણે દૂધ દહીં ઘી ગાયના ખાઈએ છીએ, ચોખા ખાઈએ છીએ અને બહુ મસ્ત રીતે.
હા હા. હમ. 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 હમ.
અને આજ સુધીમાં કોઈ દવાખાનું કે એવું કંઈ અમારે ત્યાં નથી આવ્યું કે ભાઈ આ રોગ આવ્યા કે આ આવ્યું કાંઈ.
હમ. हाँ हाँ हाँ।
ગાયનું દૂધ દહીં રોજ સવારમાં બધા ગૌમૂત્ર પીએ છીએ.
हम्म।
દર રવિવારે ગૌમૂત્ર ને હળદર ને છાણથી અમે નાહીએ છીએ બધા.
रो, रोज परिवार में सभी लोग गौमूत्र पीते हैं और इसके अलावा हर रविवार को गौमूत्र हल्दी
હા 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 અને ગાય કા ગોબર.
गाय का गोबर मिक्स करके नहाते भी है।
હા ના તે ભી હા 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 આનંદ રહે.
शरीर स्वस्थ रहता है, आनंद रहता है, चेहरे पे भी एक सौंदर्य रहता है और एकदम बढ़िया।
હા
हाँ अ, इसके जैसे अभी सुबह का रूटीन क्या रहता है, आप कैसे અ, દ- દિવસનો રૂટીન શું દિનચર્યા છે તમારી?
બઢિયા હા. મારી દિનચર્યા રોજ સાડા ત્રણ વાગે સવારમાં જાગીએ છીએ.
સ- સાડા ત્રણ બજે હા.
હા પછી ગાયોને પાણી પાઈ, ખાણ બાણ દઈ અને દોવાનું શરૂ કરી, ગોદોહન.
હા. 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 હા.
પછી દૂધના પેકિંગ કરીને હું દૂધ દેવા જાઉં.
હા હા.
પછી આવી પચીસ લીટર સવારે ને પચીસ લીટર સાંજે.
કેટલો કેટલો દૂધ થાય? હા. સાંજે પચાસ લીટર દિન દિવસનો થાય.
હા હા હા.
હમ હમ. પછી?
પછી આખો દી ગાયોના ઘાસચારામાં અને ગાયોને ખવડાવીએ અને મસ્તીથી રહી છે.
હમ. हम्म हम्म। मतलब पूरा दिन गाय के साथ।
હા ગાય કે સાથે રહેતા.
अ, जो भाव और आपकी जो खुशी देखता हूँ ना, आप इनका चे- एक मैं सुबह लगभग दो तीन घंटे हो गए पहले आपके घर पे गए, बढ़िया बाजरे की रोटी और बैंगन की सब्जी यहाँ जो गुजरात में प्रसिद्ध है वो किया। मतलब जो चेहरे पे एनर्जी है और खुशी है वो वास्तव में गो भक्ति से ही पॉसिबल है, बाकी संभव है नहीं। અ, અત્યારે અ, આ इस, इसका क्या नाम है? ઓલીનું શું નામ છે?
આનું નામ છે ગોપી.
ગોપી.
આ ભાવનગર લાઈનની છે.
હા હા.
હા પછી ગોપીની વાંસળી છે ને આ મીરા.
હા આ મીરા.
હા એ એ મોહનના ડોઝની, અરે મોરલાના ડોઝની છે.
હમ. મો અચ્છા મોરલે કી ડોઝ મોરલા हाँ हाँ મીરા.
હા મોરલાના ડોઝની છે. જાણો મીરા. હા બાજુમાં છે રૂપા.
हाँ। अच्छा रूपा.
હા પણ આ પણ ભાવનગર લાઈનની છે.
हम्म हम्म।
હા
बहुत बढ़िया.
હા
તો કબ અ, અત્યારે કેટલો દ- કેટલી ગાય દૂધમાં છે?
અત્યારે પાંચ.
પાંચ ગાય दूध में पाँच रुपये अच्छा दूध है, सौ लीटर पचास लीटर दूध हो जाता है तो बढ़िया अच्छा दूध है, સારો દૂધ છે.
હા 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 અચ્છા દૂધ હમ
હમ અ, પછી અ, તમારે દિન દિવસનો રૂટીન છે, સાંજે પછી દૂધ અ, દેવાનો સત્તર રૂપિયા દૂધ અ, જાય આપણું.
હા હા.
અ, ચારામાં શું છે અત્યારે ઓર્ગેનિકમાં ચારામાં શું કરો છો તમે?
ચારામાં ઝીંઝવો છે, જુવાર છે, હા અને સિંગનો પાલો છે.
હમ. જુવાર છે. સિંગનો પાલો.
હા.
હા ને બઢિયા હારો ચારામાં બી બઢિયા.
હમ.
અ, તમે એક્ઝામ્પલ છે તમારા જોડે કે ગાયા માટે સેવાથી શું ફરક પડે છે આ- આદમીમાં, મનમાં, ભાવમાં?
સાહેબ, ભગવાને મને આહિર કુળમાં જન્મ આપ્યો તો કૃષ્ણ વખતથી બધા ગાયની સેવા કરતા છે, પણ અત્યારે ધંધાના હિસાબથી લોકોને બહાર જવાનું બહુ થાય છે.
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
મનમાં ભાવ સેવાનો ઘણો છે પણ થતી નથી.
हम्म।
મેં એવું વિચાર્યું કે હું અહીંયા દેશમાં રહું છું ભાઈ, અને આવો મોકો મળે તો જિંદગીભર ગાયોની સેવા કરી લઈ.
हम्म। हम्म। हम्म।
આ સમય ક્યારે મળશે?
अ, अहिर कुल में और आप तो वैसे अ, ही, हीरे की फैक्ट्री में काम भी करते थे।
હા હા, અમારા સમાજના ઘણા હીરામાં કામ કરે છે, એમાં સારું છે, મેં રોજી રોટી મળી રહી છે.
हम्म। हम्म। हम्म।
પણ મારે હીરામાં બહુ ઓછું કામ થતું એટલે મેં આ અપાવ્યો ભાઈ.
हम्म।
આમાં મારે સ્વાર્થ ને પરમાર્થ બે છે, બે છે.
स्वार्थ और परमार्थ दोनों ही है।
હા હા, પણ ભગવાનની દયાથી રોજી મળી રહી છે અને શાંતિ ખૂબ છે.
हाँ। हम्म। हम्म।
રોજે રોજ હું પ્રફુલ્લિત જ હોય કે હું મને ગાય વગર એક દિવસ ન ગમે.
शांति बहुत है। दोस्तों आप सब चीज़ें देखते हो, आपको ब्रीड दिखती है, दूध दिखता है, सब दिखता है।
હે
ये जो गौ माता है ना, इसके साथ जो शांति मिलती है, आपके परिवार में जो बच्चों में जो मैंने संस्कार देखे हैं और जो बच्चों का भाव देखा मैंने आज सुबह से जो परिवार में जो इनकी धर्मपत्नी जो माता जी का जो स्वभाव और भाव है, अगर ये मिल जाता है ना जीवन में स्वर्ग यहीं पे है और बच्चे स्वस्थ हो और जीवन धन्य हो, तो उससे ज़्यादा आदमी को चाहिए क्या? खुशी वही है। आप दिन भर भाग दौड़ करते हो, घर पे कोई पीड़ा होती है, तकलीफ होती है और आदमी फिर परेशान भी रहता है।
અચ્છા,
મારે કહેવાનું એવું છે કે આદમીના ઘરે પ્રોબ્લેમ છે તો આદમીના જીવનમાં શાંતિ નથી, શાંતિ શાંતિ નથી.
શાંતિ નથી, પૈસા છે તોય શાંતિ નથી. હા,
એક દિવસે જવાનું છે, જવાનું છે તો હંડ્રેડ પર્સન્ટ છે, બટ માણસ પૈસા કમાવા માટે અહીંયા ને અહીંયા બધી જગ્યાએ જવાનો દોડ દોડ ભાગ કરે છે, शांति नहीं।
એક દિવસ જવાનો છે. હા હા, દોટ મૂકે છે, પૈસા મળે છે પણ શાંતિ નથી.
तो जीवन में शांति यही है, गाय है तो जीवन है, जीवन है तो गाय है।
હા હા, તો ગાય. હા,
तो अभी आपका ये जो सेटअप है, अभी आपने कैसे मतलब ये तो लकड़ी का पूरा बना के थान बना दी, કમ સે કમ લાગ બધું મતલબ સેટઅપ તમારો અહીંયા ગાય રાખવાનું કઈ રીતે તમે રાખો છો?
હમ મને દેશી પદ્ધતિ સાદી ભાષામાં વધારે અનુકૂળ પડે છે ભાઈ.
હા હા હા, ના ના, કોઈ દિક્કત વાંધો નથી.
હા, હેઠે છીપરા છોડીએ તો ગાયના પગમાં ને પેલી તકલીફ થાય.
હમ
આ શુદ્ધ દેશી માટી પાથરી અને એની ઉપર રાખીને સાદું ઢાળિયું રાખીએ તો ગાયને વધારે અનુકૂળતા મળે.
હમ साधु ढालियो और मतलब मिट्टी रख दी, थोड़ा सा ढलान रख दिया।
હા, મેં આ મીટી રખ દે. હા,
ये जो प्रॉपर किसान कैसे रखता है गुजरात में गाय, वो आपको देखने को मिल रहा है।
હમ
तो और वो भी जो कम से कम, क्योंकि लागत ज़्यादा होती है तो किसान के लिए संभव नहीं है, तो उसके लिए आपने ये लकड़ी का ઠાણ બના દી।
હમ હા હા
ભોજન કરવાનું લકડીનું છે, મતલબ ઠાણ।
હા હા હા,
હમ ઓલી ઓલી વાછડી क्या बुલ नीचे?
એ તો આ વાછડી છે એ ગોપાલની.
अच्छा, गोपाल की।
હા,
आप एक किसान के घर पे आप बछड़ी की क्वालिटी देखो, और वास्तव में गुजरात में जो ब्रीडिंग और सारी चीज़ें और गायों के भोजन का देखो गाजर आ गई, क्या बात है।
હા, ગાજર શું?
आप तो बढ़िया बढ़िया खिलाते हो ये।
હા, ગાજર, ગાજર, બીટ.
हाँ, बीट वीट सब आ गया है।
હા
वाह, एकदम बढ़िया, गाय को तो आनंद आ जाता है इसमें।
હા હા હા
हाँ, ये गोपाल के ना, बहुत बढ़िया।
હા
नहीं, आपका सेवा भाव और बहुत अच्छा है धीरू भाई, और अच्छा लगा मुझे यहाँ आके। आ, जितना ज़्यादा अच्छा मुझे बड़े नाम या बड़े लोग हैं जो आप ब्रीडिंग में सुनते हैं उनके यहाँ लगता है, उससे भी कई गुना ज़्यादा अच्छा लगा। इस भाव के जो लोग होते हैं इनके कारण ही गाय बच पाई है। गाय को बचाना है तो ऐसे लोगों को सपोर्ट करना चाहिए और इन ये मजबूत होंगे तभी गाय बचा पाएंगे। हालांकि मुझे नहीं लगता कि कोई भी आर्थिक तंगी, आर्थिक परेशानी भी इनको रोक सकती है। ये तो एक मिशन पे निकल गए। इनका कई लोगों ने मिसयूज भी किया होगा, कई चीज़ें हुई होगी इनके जीवन में, पर गाय सेवा का जो इन्होंने मिशन लिया ना, उस मिशन से ये हटे नहीं है। तो वो भाव के ये व्यक्ति है। धीरू भाई जैसे लोग हैं तभी गाय बची है, तभी गिर आज इस स्टेज तक पहुंची है। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद धीरू भाई, बहु बहु आभार તમારો।
હા. તમે રાજસ્થાનથી અહીંયા મારી ગૌશાળાની મુલાકાત લીધી, ખૂબ ખૂબ તમારો આભાર, ખૂબ આભાર.
नहीं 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 धीरू भाई, तो होता क्या है कि सब चीज़ें जीवन में चलती है, तो आप जैसे लोगों से मिलके मेरा जीवन धन्य हो जाता है।
અચ્છા,
एक पॉजिटिव एनर्जी लेके हम बाहर जाते हैं और ये जीवन की धन्यता हमारे।
હા હા,
बहुत बहुत धन्यवाद आपको। जय माता।
બહુ બહુ જય ગૌ માતા, જય ગૌ માતા.